इसको wind pipe भी कहा जाता है क्या कहा जाता है wind pipe भी इसको जो है वो कहा जाता है अब इसकी speciality पता क्या है इसके अंदर ना ऐसे C-shape काटे लेज होती है इसके लेजिए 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 ल आप ये जहन में बाद आती है कि अल्ला ताला ने इसको सी शेय पी क्यों बनाया पूरा सरकल क्यों नहीं कर दिया पूरे ट्रेक्या को क्यों नहीं इफाधत कर दिया सिर्फ सी वाले एरिये को क्यों कर दिया मतलब देखो ये यूं है यूं है यही होते हैं सी ये इस तरह आपकी एसो फेस है यह दॉ्सल पार्ट है इस एरीय में आपके पास क्या है यह आप कि एसो फेकर सब बिटा तब खाने का नवाला निगलो गे खाने का नवाला egent 있어 साइब से भी बड़ा होता है तो यह फूलती है अब फूलेगी इसमें फेस करना है ट्रेक्या को ट्रेक्या आगे होता है एस उसके पीछी होती है अब जब यह फूलेगी तो ट्रेक्या में अगर सी शेप काटिलेजी उस जगहां पर भी होगी तो वो उसको फूल नहीं देगी खाना नवाला वहीं पर अटक जाएगा तो क्या होता है कि यहां पर अल्ला ने सी शेप काटिलेजी कोई नहीं रखी ताकि एसोफिकर्स थोड़ी सी फैले नवाला नीचे चला जाए और एसोफ तो ट्रेक्या में सी शेप काटिलेज उस एरिये में नहीं है तो ट्रेक्या वहां से थोड़ा सा अंदर हो जाएगा मतलब थोड़ी सी गुंजैस दे देगा एसोफिकर्स को अगर इस एरिये में भी सी शेप काटिलेज होती तो एसोफिकर्स फिर फैल ना पाती क्योंकि समझ आगी आपको चले आगे चलता हूँ next next part जो है बिटा मैं बनाऊँगा यही नाम है स्थी shape cartilage यही नाम है इसका किताबों में भी यही लिखा गा चले देखो अब diagram मैं बना रहा हूँ और उसमें मैं बाकी parts भी बनाऊँगा आपने भी ना घर में इसकी बनाने की practice करनी है और फिर मुझे send भी करना है देखोंगा किस किस ने serious लिया मेरी बात और वाके ड्रॉव किया तक बड़ा इस इस काल ट्रेकिया इस इस काल ब्रॉंकाई आच्छा अब यह ब्रॉंक्योल है सोर यह भी ब्रॉंकाई है ब्रॉंक्योल अब ही नहीं है अच्छा यहां ऐसे तीन है तक्सीम तीन में डिवाइड हो जाएगा यहां दो में डिवियन होगी बस यह लेफ्ट साइड है और यह राइड साइड है यह याद रखना के राइड साइड पर फेपडे में ब्रॉंकाई तीन हिसो में डिवाइड होते हैं लेफ्ट साइड के ओपर दो हिसो में डिवाइड होते हैं अच्छा देखो अब यह क्यों मैंने बनाया देखो अभी आपको टेक्निकल बात बताऊंगा आपको समझ आ जाएगी यह दूसरा फेबड़ा एक हो अच्छा अब यहां ना तक्सीम है यह देखें जो राइट लंग्स होता है वो तीन लोब्स में डिवाइड हो जाता है वन टू एन थ्री थ्री लोब्स जबके जो लेफ्ट लंग्स होता है उसमें दो ही लोब्स स्लाइट सेली गए जो लेफ्ट लंग्स है वो दो लोब्स पर मुश्टी में लोता है वन एन टू राइड में तीन लोब्स होती है स्वरी ये चार बन गई है ये वाली लोगी मुझे सिर्फ एक मिनट दीजेगा को इशनी को इशनी झाली लोखनी स्वरी यह तीन लोब्स इस तरीके से इसमें होती है और दो लोब्स जो है मैटा वो पाई जाती है जो है मैटे यह पाई जाती है इसमें लेफ्ट साइड के उपर लेफ्ट वाला थोड़ा सासाईज में छोटा होता है राइड वाला थोड़ा साबड़ा होता है उसे लेफ्ट साइड पर आपका हाट भी है ना दिल भी है शायद ये बजय है अच्छा उसके बाद बिटा मेरी बाद जरा गोर से सुननी है आपωνे बाद आपकी ये जो फेपड़े हैं न फेपड़े के इर्द गिर्द ऐसे एक मिम्ब्रेन होती है ऐसे ऐसे एक मिम्ब्रेन होती है ये परपल कलर में जैसे मैं ड्रॉव कर रहा हूँ ऐसे एक मिम्ब्रेन होती है इस मिम्ब्रेन इसकाल पैलूरा इस मिम्ब्रेन को बिटा आप पैलूरा का नाम देते हैं नाम दोगे पैलूरा इसको आप पैलूरा बोलोगे ओक्यों गे अच्छा आगे चलता हूँ नेक्स्ट अब ये ना जो सी शेप काटिलेज है ना बिटा ये ट्रेक्या से शुरू होती है इसे ट्रेक्या से शुरू होती है ये ब्रोंकाए में भी रहती है जिदार ब्रोंकाए कि रहेगी ये ऐसे ब्रोंकाए में भी रहती है ये तकरीबन ब्रोंकाए तीस से चाली से पचास फर्दर डिवियन होती है इसकी चाली से पचास तक्सीम फिर जाके ब्रोंकियोल बनता है जब इसका डायामिटर वन मिलीमीटर हो जाएगा पिर जाके वरूम के ओल आएगा यह आगे फर्दर डिवाइड होते हैं पिर्टा यह क्यों शेप तो नहीं डी शेप बोल ले डी शेप लाइक होते हैं डी शेप लाइक अच्छा अब मुदे की बात पर आना जा रहो है यह आगे फर्दर डिवियन होती रहेंगी फेपड़े में वो भी मैं आपको बताता हूं अब यह जो हमारे फेपड़े इसकी हिफाधत करते हैं हमारे रिप्स कौन करते हैं हमारे ribs करते हैं देखो ये ना कुछ यूं होते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो और ये दस दस ribs होते हैं सामने क्योंकि दो पीछे होते हैं एक दो तीन चार